तो दोस्तों, ये बोर्ड के माध्यम से, चार्ट के माध्यम से समझते हैं। अब हम जानते हैं क्या होगा यदि Assam Rifle एमओडी रक्षा मंत्रालय के अंदर इसको आर्मी एमओडी आर्मी रेजिमेंट में लिया या इसको एमओडी के जो एनालॉजी में फैसिलिटी दी गई तो क्या होगा। ये बोर्ड हमने बना रखा है और ये एमओडी रक्षा मंत्रालय और ये एमएचए सीपीओ गृह मंत्रालय। तो देखिए, एमओडी रक्षा मंत्रालय एमओडी में जाने से एमओडी आर्मी का जो स्टेटस मिलेगा, ड्रेस भी जो है ग्रीन होगी, पे पे पेंशन और अलाउंसेज एमओडी आर्मी की तर्ज पे आर्मी की तरह मिलेंगे। OROP one rank one pension का जो सुविधा मिलेगी और प्रमोशन जो आर्मी की तरह जो भी होता है ओनली कैप्टन रैंक तक होता है तो वहाँ तक मिलेगा। सीएसडी कैंटीन जो है फैसिलिटी जो बरकरार रहेगी और ईसीएचएस ईसीएचएस जो मेडिकल फैसिलिटी है वो बरकरार रहेगी। सोल्जर बोर्ड जो भूतपूर्व सैनिक कार्यालय है हर ज़िले में, डिस्ट्रिक्ट में, जहाँ से आप डीएससी में जा सकते हैं, जहाँ से आपके बच्चों को वेलफेयर मिलता है, आपके बालक बालिका को पढ़ने में सरकारी नौकरियों में छूट मिलती है, पढ़ने में स्कॉलरशिप वगैरह अच्छी खासी स्कॉलरशिप मिलती है, शादी ब्याह के लिए बच्चों को जो है आ, आ, उसमें जो है बालक बालिका को बेनिफिट मिलते हैं। इसके अलावा एक्स सर्विसमैन जो फैसिलिटी है वो सब मिलेंगी। सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट की जो है सभी नौकरियों में विशेष कोटा के माध्यम से भूतपूर्व सैनिक को जो है सुविधाएँ मिलेगी। एनडीए सीडीएस ऑफिसर बनने में जो है मदद होगी और जनरल तक वहाँ पर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तक अगर एमओडी में मर्ज होता है, रेजिमेंट बनती है तो बना जा सकेगा और अदरवाइज जो है आर्मी का ऑफिसर का रैंक के हिसाब से प्रमोशन मिलेगा। और ओपीएस ओपीएस जो ओल्ड पेंशन स्कीम मिलेगी 2004 के बाद वालों को भी। इसके विपरीत जो है यदि एमएचए सीपीओ के अंदर गया, एमएचए के अंदर DUAL COMMAND हट के, तो सीपीओ खाकी वर्दी मिलेगी। सीपीओ का सेंट्रल पुलिस का जो स्टेटस होगा, इसके अलावा और ओआरओपी नहीं होगी।
इसकी जगह जो है, जो जैसे चल रहा है वही चलेगा। और प्रमोशन का भी एज पर जो सीपीओ है वैसे ही चलेगा और सीएसडी कैंटीन नहीं मिलेगी, पुलिस कैंटीन में जाना पड़ेगा। उसके बाद जो है सीएसडी कैंटीन नहीं मिलेगी, ईसीएचएस नहीं मिलेगा, सीजीएचएस की फैसिलिटी मिलेगी, सोल्जर बोर्ड की सुविधा नहीं मिलेगी, एक्स सर्विसमैन का दर्जा नहीं मिलेगा और एनडीए सीडीएस का नहीं मिलेगा, पुलिस ऑफिसर का जो नियम है वही पॉलिसी मिलेगी और ओपीएस ओल्ड पेंशन स्कीम जो है नहीं मिलेगी, उसकी जगह एनपीएस मिलेगा। और इस इस तरह से जो है ये अंतर है, ये होगा। तो अभी से अभी अपने अपनी जो है राय आपने, हमने जो है इतने सालों से एमओडी operational command में Assam Rifles ने जो देश की सेवा की है, तो इसका एक अव्वल इतिहास भी है, एक अव्वल हिस्ट्री है Assam Rifles की। उसने जो है जो भी प्रथम विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध, भारत चीन, भारत पाक युद्ध, भारत बांग्लादेश युद्ध के अलावा जम्मू कश्मीर, श्रीलंका, हैती देश में भी अपनी महत्वपूर्ण सेवा दी है। इसके अलावा अरुणाचल, असम के जो है खतरनाक खूंखार आतंकवादी क्षेत्रों में, जंगलों में रहकर जो है अपनी पूरी सर्विस दशकों तक जो है वहाँ पर देश सेवा की है। और इसके अलावा जो पहले चीन का जो बॉर्डर सबको पता है, अरुणाचल, सिक्किम, नागालैंड का जो एक हफ्ते से लेकर 28 दिन तक MOD operational command में सबसे फ्रंट में चीन की बॉर्डर में Assam Rifles की, जबकि वहाँ कोई सड़क यातायात की सुविधा नहीं थी, तब भी Assam Rifles फ्रंट में डटा रहा और भारत चीन युद्ध से अकेले ही खुद ही जो है मुकाबला किया। और इसके अलावा जो है विश्व युद्ध में भी प्रथम द्वितीय में यूरोप में, एशिया, यूरोप में जाकर कई यूरोप के कई देशों में जापान से और इसने जो है टक्कर ली। तो ये है, आप अपने कमेंट्स ज़रूर लिखें, एमओडी या एमएचए, एमओडी की सुविधा या एमएचए। तो आप ज़रूर पूरा वीडियो देखें और कमेंट्स करें, वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद।